हे क्लास ट्वेल्थ, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे हैं, मस्त हैं एंड सभी सेफ हैं गाइस। सो स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। एंड सेशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब बात आती है इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि आज के सेशन में हम लोग देखने वाले हैं आपके chapter wise most important topic, ठीक है। यानी कि ऐसे टॉपिक जो बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, गलती से छोड़कर नहीं जाने और छोड़कर गए तो सीधी सी बात है एग्जाम में मार्क्स कम आएंगे। क्यों? क्योंकि आप एक ऐसे टॉपिक को छोड़ के जा रहे हो जो आपको बोर्ड में हंड्रेड परसेंट मिलना है, तो गलती से छोड़ना नहीं है, ठीक है। chapter-wise हम लोग यहाँ पे सारे टॉपिक्स को देखेंगे एंड प्लीज कॉपी पेन लेके इनको नोट डाउन जरूर करना है, ठीक है। तो बिना देर करे सेशन को हम लोग स्टार्ट करेंगे एंड स्टार्ट करेंगे फर्स्ट चैप्टर से, ठीक है। एंड जिस सीक्वेंस में आपके चैप्टर हैं उसी सीक्वेंस में हम लोग देखेंगे chapter wise most important topic, okay. तो सबसे पहले आपका जो गाइस चैप्टर आ जाता है यहाँ पे, वो आता है sexual reproduction in flowering plants. बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसके सारे डायग्राम्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। ऑब्जेक्टिव, लॉन्ग, शॉर्ट सारे क्वेश्चन यहाँ से आते हैं। यूनिट वन एंड यूनिट टू दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों में डायग्राम भरमार है, ठीक है। तो अच्छे से इसको पढ़ना है एंड इसका जितना ज़्यादा रिवीजन कर सकते हो उतना ज़्यादा करना। डायग्राम की प्रैक्टिस कर, यानी कि आपको कैसे करनी है। बच्चे बोलते हैं मैम डायग्राम सिखा दो, आप छोटे बच्चे नहीं होते कि आपको हाथ पकड़ के डायग्राम सिखाएं। डायग्राम तब तक आप नहीं बना सकते जब तक आप डायग्राम को खुद से नहीं बनाओगे। एक बार बनाओ, देखिए दो बार, तीन बार, चार बार, दस बार बनाओ, ग्यारहवीं बार वो बनेगा, कुछ तो बनेगा। एंड साथ ही साथ लेबलिंग बहुत ज़्यादा जरूरी है। डायग्राम खाली बनाकर आ जाओगे नंबर नहीं मिलेगा जब तक उसकी लेबलिंग नहीं होगी, ठीक है। तो डायग्राम जो भी है अभी से प्रैक्टिस करो ताकि आपको अच्छे से बनाने आ जाए और बोर्ड एग्जाम में आपका टाइम बच जाए, ओके। तो यहाँ पे सबसे पहला टॉपिक जो आ जाता है वो आ जाता है कौन सा, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस एंड मेगास्पोरोजेनेसिस। नेक्स्ट आ जाता है स्ट्रक्चर ऑफ मेगास्पोरेंजियम, आपका स्ट्रक्चर ऑफ एम्ब्रियोसेक, इसका डायग्राम भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड ये शॉर्ट में आता है, ठीक है। कभी-कभी वो क्या करते हैं कि इस चैप्टर के टॉपिक को वो ये नहीं बोलेंगे आप एक्सप्लेन करो, वो क्या बोलेंगे सीधा डायग्राम बना दो, है ना। तो डायग्राम इसलिए बोल रही हूँ बनाने हैं एंड पॉइंट्स इसलिए करने हैं क्योंकि कभी-कभी वो डायग्राम भी नहीं देते और सीधा पॉइंट्स दे देते हैं और कभी दोनों दे देते हैं। तो यहाँ पे इस चैप्टर का हर एक टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। ये वो टॉपिक है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि ये तो छोड़कर ही नहीं जाना है। अगर आप मेरी मानोगे तो जो ये चैप्टर है हर एक टॉपिक को आपको बहुत अच्छे से करना है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है पॉलिनेशन वाला टॉपिक। यहाँ पे सेल्फ पॉलिनेशन को भी अलग से पूछ लेते हैं एंड क्रॉस पॉलिनेशन को भी अलग से पूछ लिया जाता है। तो पूरा ही पढ़ना है पॉलिनेशन, ये नहीं कि सिर्फ आप उसके डेफिनेशन करके जा रहे हो, डिफरेंस भी पूछ लेते हैं वहां पे। नेक्स्ट आपका डबल फर्टिलाइजेशन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट चैप्टर। नेक्स्ट आ जाता है ह्यूमन रिप्रोडक्शन वाला चैप्टर, ठीक है, जहाँ पे मेल एंड फीमेल रिप्रोडक्शन, आपका रिप्रोडक्टिव जो सिस्टम है बेसिकली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका डायग्राम की प्रैक्टिस तुम्हें स्टार्टिंग से करनी है। नेक्स्ट आ जाता है गैमेटोजेनेसिस, ठीक है, यहाँ कैसे आके यानी कि आखिर गैमेट्स कैसे बन रहे हैं, अगर मेल में मेल गैमेट बन रहा है तो वो कैसे बन रहा है, फीमेल गैमेट बन रहा है फीमेल में तो वो कैसे बन रहा है। स्ट्रक्चर ऑफ स्पर्म की बात करते हैं, ये डायग्राम के साथ आता है, यहाँ पे आपको स्पर्म का डायग्राम बनाना होता है, सारे पार्ट्स को एक्सप्लेन करना होता है कि भाई हेड क्या है, टेल क्या है, कहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया, सारी चीजें, ओके। आपका नेक्स्ट आ जाता है मेंस्ट्रुअल साइकिल, आगे आ जाओ नेक्स्ट चैप्टर जो कि आपका थर्ड चैप्टर है, ठीक है। और वापस बोल रही हूँ न्यू एनसीईआरटी जो है उसमें चैप्टर्स कम हुए हैं, प्लस आपके टॉपिक्स भी कम हुए हैं। तो आधे बच्चे ऐसे हैं जो ओल्ड एनसीईआरटी को फॉलो करते हैं, क्योंकि कुछ बच्चे आप में से शायद नीट की तैयारी करते हैं। तो अगर आप नीट की तैयारी कर रहे हो तो आप ओल्ड एनसीईआरटी को फॉलो कर सकते हो, ठीक है। लेकिन आपको एक चीज़ बोलती हूँ कि बोर्ड एग्जाम के लिए आपको न्यू एनसीईआरटी को ही फॉलो करना है, क्योंकि जो न्यू एनसीईआरटी में टॉपिक है वही आपको बोर्ड एग्जाम में मिलेंगे। अब ओल्ड एनसीईआरटी में बहुत ज़्यादा ही टॉपिक हैं एंड बोर्ड एग्जाम में वो मिलेंगे भी नहीं, तो आप खुद ही कंफ्यूज हो जाओगे कि यार ये टॉपिक तो हमने पढ़ा नहीं है, ठीक है। तो न्यू एनसीईआरटी को आप प्लीज़ बोर्ड एग्जाम के लिए फॉलो करना। नेक्स्ट आ जाता है आपका रिप्रोडक्टिव हेल्थ, जहां पे आ जाते हैं आपके methods of contraception and assisted reproductive technology. आपका यहाँ पे खत्म होती है फर्स्ट यूनिट, देन आ जाती है आपकी second unit, and second unit आपकी principles of inheritance and variation, जहाँ पे इनकम्प्लीट डोमिनेंस शॉर्ट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एबीओ ब्लड ग्रुपिंग आ जाता है, ठीक है। सेक्स डिटर्मिनेटिंग, अगर हम यहाँ पे बात करते हैं ह्यूमंस का तो वो भी पूछ लिया जाता है, एंड हनी में, हनी बी जो होता है बेसिकली वहां पर भी इसका पूछ लिया जाता है। तो सेक्स डिटर्मिनेशन वाला टॉपिक पूरा ही इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट आ जाओ फटाफट से। नेक्स्ट आ जाता है यहाँ पे सेम ही चैप्टर है मेंडेलियन डिसऑर्डर्स, आपका pedigree analysis and chromosomal disorders. Next आ जाते हैं सेकंड यूनिट का जो आपका सेकंड चैप्टर है बेसिकली, यहाँ पे डीएनए बहुत इंपॉर्टेंट है। डीएनए का पूरे स्ट्रक्चर आपको पता होनी चाहिए कहाँ पे क्या चीज है। तो double helix DNA structure, DNA replication long question के लिए करके जाना है, ठीक है। And structure of nucleosome, nucleus में और न्यूक्लियोसोम में दोनों में बहुत डिफरेंस होता है। एंड न्यूक्लियोसोम का जो डायग्राम है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमेशा डायग्राम के साथ ही पूछा जाता है। ओके, आगे आ जाते हैं यहाँ पे नेक्स्ट इसी चैप्टर में आ जाता है हर्षे एंड चेज का जो एक्सपेरिमेंट था वो आपको करना होता है। ट्रांसक्रिप्शन एंड ट्रांसलेशन दोनों टॉपिक जो है आपका ट्रांसक्रिप्शन एंड ट्रांसलेशन दोनों में डिफरेंस भी आता है, क्या क्या डिफरेंस क्या है दोनों में, तो बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि मैम ये ट्रांसक्रिप्शन क्या है एंड ट्रांसलेशन क्या है। Okay, next feature of genetic code, second unit का नेक्स्ट टॉपिक है आपका स्ट्रक्चर ऑफ टीआरएनए, ये अलग से पूछ लिया जाता है एंड ये भी शॉर्ट के लिए है, ठीक है। लैक ऑपेरोन वाला topic, goals of HGP, next is DNA fingerprinting, ये भी आपका शॉर्ट के लिए आपको करना है। आगे आ जाओ फटाफट से, नेक्स्ट चैप्टर आ जाता है इवोल्यूशन। ओके, तो मिलर्स एक्सपेरिमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। होमोलोगस वर्सेस एनालॉगस ऑर्गन्स, यहाँ पे नेक्स्ट अडेप्टिव रेडिएशन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हार्डीज वेनबर्ग जो प्रिंसिपल है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे आ जाओ, इवोल्यूशन ऑफ मैन, किस तरीके से आखिर इवोल्यूशन हुआ है, क्योंकि यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बन जाता है सीधा।
ओके एंड इस वाले चैप्टर से अगर हम बात कर लेते हैं, लॉन्ग क्वेश्चन तो बनता है, शॉर्ट भी बनता है, लेकिन ऑब्जेक्टिव भी अच्छे खासे बनते हैं। एंड इस चैप्टर के ऑब्जेक्टिव में बच्चा बहुत कंफ्यूज होता है, ठीक है, तो उनको अच्छे से कर लेना। नेक्स्ट बहुत इजी चैप्टर है ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज, बहुत ही इजी है। यहाँ पे आपको सिर्फ ये पता होना चाहिए कि अगर ये डिजीज हो रहा है तो ये किससे हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल टाइफाइड हो रहा है तो आपको पता होना चाहिए किससे हो रहा है, साल्मोनेला टाइफी से हो रहा है। यहाँ पे जितने भी डिजीज जो आपके न्यू एनसीईआरटी में दिए गए हैं वो सारे ही आपको करने हैं, ठीक है। Infectious versus non infectious disease difference आ जाता है यहाँ से। लाइफ साइकिल ऑफ प्लाज्मोडियम, ये बहुत ईजी टॉपिक है, बट यहाँ पे ना एक चीज़ होती है कि बच्चों को बहुत डिफिकल्ट लगता है कि भाई आखिर मैम इसको ईजी वे में कैसे करना है। तो मैंने कल वाली क्लास में ना आपको ये टॉपिक पढ़ाया था, तो आप जाना एंड उस लेक्चर को देखना, आपको ईजिली समझ आ जाएगा एंड नोट्स भी मिल जाएंगे आपको उसके, तो आप इसके नोट्स भी बना सकते हो। Innate immunity, structure of antibody molecule, next आ जाओ, इसी में आपका आ जाता है AIDS, cancer, types of drugs, ठीक है, और effect of drug. Next next chapter is microbes in human welfare. ये वाली यूनिट बहुत इजी है एंड बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है, ठीक है। तो आपका बायोएक्टिव मॉलिक्यूल, सीवेज ट्रीटमेंट, ठीक है, स्ट्रक्चर ऑफ बायोगैस प्लांट, बहुत ही ज्यादा इजी यूनिट अगर क्लास ट्वेल्थ की है तो वो ये वाली यूनिट होती है। अब आ जाती है बायोटेक्नोलॉजी वाली यूनिट एंड ये भी बच्चों को वापस डिफिकल्ट लगती है। तो फर्स्ट एंड सेकेंड यूनिट के बाद जो यूनिट बच्चों को डिफिकल्ट लगती है एंड जो बहुत इंपॉर्टेंट भी है तो वो है बायोटेक्नोलॉजी वाली, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाता है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, ये आपको लॉन्ग के लिए ही करना है, कौन कौन से स्टेप यहाँ पर आते हैं, कौन से एंजाइम यूज होते हैं, सब प्रॉपर करना है। नेक्स्ट आ जाओ आपके जीएमओ वाला टॉपिक, यानी कि आपका genetically modified organism, BT cotton, ठीक है, आरएनए जो इंटरफेरेंस वाला है, जेनेटिकली इंजीनियर जो इंसुलिन है, यहाँ से क्वेश्चन बहुत बार आया है, ठीक है। आगे आ जाओ फटाफट। नेक्स्ट आपका चैप्टर आ जाता है ऑर्गेनिजम्स एंड पॉपुलेशन वाला चैप्टर, जहां पे आ जाता है एज पिरामिड्स, ठीक है, factors affecting population density, growth models. यहां से अगर हम बात करें टॉपिक की, ये टॉपिक तो करके जाने हैं क्योंकि एग्जाम में मिलता है, लेकिन इन चैप्टर्स को, ये जो लास्ट वाली जो यूनिट है इसको बिल्कुल लास्ट प्रायोरिटी पे रखना। पहले आपको जो मैंने यूनिट बताई है, ठीक है, एक तो बायोटेक्नोलॉजी वाली, ठीक है, फर्स्ट वाली एंड आपकी जो सेकंड यूनिट है, इन तीन यूनिट को पह-, सबसे पहले आपको कंप्लीट करना है, रिवीजन इनका सबसे पहले कंप्लीट करना है। देन उसके बाद आपको जो ह्यूमन हेल्थ वाली है वो वाली यूनिट को पकड़ना है एंड देन इस यूनिट को देखना है, क्योंकि ये यूनिट इतनी ज़्यादा डिफिकल्ट भी नहीं है एंड इतनी ज़्यादा हम ये नहीं कह सकते बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको सबसे लास्ट में पढ़ना, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ फटाफट से। एंड इकोसिस्टम वाला आपका जो पार्ट है बेसिकली यहाँ पे डीकम्पोजिशन आ जाता है and food chain. Food chain आपका शॉर्ट में ही आएगा, कभी भी आएगा, तो ये लॉन्ग में तो कभी नहीं आता है, ओके। बायोडाइवर्सिटी एंड कंजर्वेशन, तो स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप्स आ जाता है।
कॉज ऑफ बायोडाइवर्सिटी लॉसेस आ जाता है, रीजन ऑफ बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन आ जाता है, ठीक है। तो ये वाले टॉपिक इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट है, ओके। तो ये थे तुम्हारे सारे चैप्टर एंड उन चैप्टर के Most Important Topic, तो ये तुम्हें करने हैं एंड प्लीज इनको नोट डाउन कर लेना, क्योंकि एग्जाम टाइम पे तुम ही पूछते हो कि मैम इस चैप्टर का Most Important Topic कौन सा है, ओके। एंड अगर अब आप खुद से बहुत अच्छे से तैयारी करना चाहते हो तो आप जुड़ सकते हो हमारे साथ पेड बैचेस में। एंड अभी चल रहा है पूरे 50% का ऑफ, ठीक है। तो यहाँ पर आपको मैं बता दूं कि कोड जो यूज़ करना है वो यूज़ करना है पी एस जीरो फाइव, तो आपका जो भी आप बैच लोगे उस पर आपको 50% का ऑफ मिल जाएगा। एंड 12 अक्टूबर इसकी लास्ट डेट है, ठीक है। तो लास्ट डेट से पहले फटाफट से बैच को ले लेना। एंड आपका यहाँ पे एक फ्री सीरीज भी स्टार्ट हो रही है जो कि होगी ऐप पर, ठीक है। इसका लिंक जो है वो वाईटी के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है। ये बेसिकली आपकी जो स्पेशल क्लासेस होती हैं वो वाली क्लासेस हैं जहां पे आपको सारे के सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को पढ़ाया जाएगा। टॉपिक्स के साथ साथ कुछ ऐसे सेशंस होंगे जहां पे आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराएंगे। लाइक फॉर एग्जांपल आपको बताया इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, एंड सीधी सी बात है क्लास ट्वेल्थ में तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सब बढ़ने वाले हैं, बोर्ड एग्जाम में पैटर्न चेंज हुआ है, है ना। तो आपकी तैयारी बहुत अच्छे से हो जाएगी क्योंकि ऐप पे पोल भी होते हैं। तो यहाँ पे सीरीज का नाम है द Accelerator Series, ठीक है। तो स्पेशल क्लास है, लिंक वाईटी के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो क्लास को मिस नहीं करना है, ओके। एंड जो बच्चे यहाँ पे अच्छा परफॉर्म करेंगे, पोल्स का सही आंसर देंगे, तो आप बहुत सारे यहाँ पे प्राइजेस भी जीत सकते हो, ठीक है। तो 8 अक्टूबर से ये स्टार्ट हो चुका है, तो बिना देर करे अपनी स्पेशल क्लासेस को अटेंड करना है, टाइम से क्लासेस को लेना है, बिल्कुल देर नहीं करनी है क्योंकि आप ही के लिए हो रही है। तो टॉपिक भी कवर हो जाएगा अच्छे से आपका और कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होगा, प्लस क्वेश्चन प्रैक्टिस भी हो जाएगी, ठीक है। एंड Term 2 के लिए जो बैच है वो है आपका यहाँ पे विजेता, जो कि Term 2 के लिए है, तो आप बैच को ज्वाइन कर सकते हैं जो कि Hinglish में है। एंड अगर आपको बोर्ड के साथ साथ CUET की भी तैयारी करनी है तो उसके लिए है योद्धा बैच, तो आप योद्धा बैच को ज्वाइन कर सकते हैं जो कि 10 अक्टूबर यानी कि आज से ही स्टार्ट हो रहा है, ओके। तो ये है आपके बैच। तो अगर आपको ज्वाइन करना आप चाहते हो प्रॉपर शेड्यूल बन जाए, क्योंकि जब एक शेड्यूल बन जाता है ना तो पढ़ना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, जो भी बैच आपको चाहिए, खाली Term 2 के लिए या फिर CUET प्लस बोर्ड्स के लिए, ओके। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट क्लास में, bye bye and take care guys.